हेलो दोस्तों, A W mobile में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हमारे पास में एक Redmi का नाइन ए मॉडल आया हुआ है, जो कि एक टोटली डेड कंडीशन में आया हुआ फ़ोन है। ये जो फ़ोन है दोस्तों किसी शॉपकीपर भाई ने हमें ला के दिया हुआ है, जिसके अंदर ये डेड कंडीशन में है टोटल। जब हम इसे सिक्स पोर्ट चार्जर पे चेक कर रहे हैं दोस्तों, तो आप देख सकते हैं वन पॉइंट सिक्स एम्पियर ले रहा है। यानी कि ये जो फ़ोन है दोस्तों Redmi nine A के फ़ोन में इस तरीके के प्रॉब्लम आना ये कॉमन प्रॉब्लम है कि जब भी आपका फ़ोन डेड कंडीशन में हो जाने के बाद में ये डायरेक्टली सिक्स पोर्ट चार्जर पे वन पॉइंट सिक्स एम्पियर लेता है। आप एक बार देख सकते हैं फिर से, जब हम इसे चार्ज इन करते हैं तो directly one point six ampere लेता है, यानी कि इसका जो जिस तरीके से इसने सीक्वेंस करना चाहिए उस तरीके से नहीं लेता है। तो आज जो है हम इसे रिपेयर करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले जो है दोस्तों हम मदरबोर्ड को फ़ोन से अलग कर लेंगे और उसको सबसे पहले हम आई स्कैन करके चेक करेंगे कि हमारे फ़ोन में मदरबोर्ड में कहीं वाटर डैमेज वगैरह है या कोई डैमेज वगैरह की केस दिखाई दे रही है या नहीं। हम सबसे पहले जो है दोस्तों मदरबोर्ड को, पूरे मदरबोर्ड को हम अच्छे से स्कैन कर लेंगे, देख लेंगे कि कहीं वाटर डैमेज या फिर कुछ डैमेज वगैरह तो नहीं है। उसके बाद में फिर जो है हम आगे की प्रोसेस करेंगे। इस फ़ोन में आप देख सकते हैं दोस्तों ऑलरेडी इसकी जो पावर आईसी है M T six three five seven C R V, ये ऑलरेडी चेंज करी हुई है। जिस भाई ने हमारे पास में इस फ़ोन को दिया हुआ है उन्होंने ऑलरेडी इसकी जो पावर आईसी है वो चेंज करके दी हुई है, तो उनसे ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है। तो हम जो इसको हमारे तरीके से पहले हम इसको रिपेयर करने की कोशिश करेंगे। इसका जो कनेक्टर है वो भी थोड़ा सा डैमेज दिखाई दे रहा है। सबसे पहले हम बैटरी कनेक्टर पे जी आर लेंगे दोस्तों कि बैटरी कनेक्टर पे जी are okay है या नहीं। तो बैटरी कनेक्टर पे जो जी आर है दोस्तों ये ओके बता रही है, यानी कि फ़ोन में जो है शॉर्टिंग वाला, फुल शॉर्टिंग वाला केस नहीं दिखाई दे रहा है। तो अब जो है दोस्तों हम नेक्स्ट स्टेप इसमें चेक करेंगे।
जैसे कि दोस्तों ये टेक्नीशियन भाई ने पावर आईसी चेंज की हुई है, हम इसके पहले इनपुट में चेक करेंगे कि कहीं कुछ शॉर्टिंग वगैरह है या नहीं, उसके बाद में हम इसका नेक्स्ट स्टेप देखेंगे। इसमें जैसा देखेंगे दोस्तों जी आर तो ओके आ रही है, लेकिन इस वाले कैपेसिटर पे देख सकते हैं दोस्तों हमें फुल शॉर्ट दिखाई दे रहा है, यानी कि इस फ़ोन में दोस्तों कहीं ना कहीं फ़ोन में शॉर्टिंग रिलेटेड कोई इशू दिखाई दे रहा है। तो हम उसके लिए हम चेक करेंगे कि ये जो लाइन है ये कहाँ पे जाती है और उसके बाद में जो है हम इसका नेक्स्ट स्टेप करेंगे आगे का रिपेयरिंग। थोड़ा सा हम बिटमैप की मदद से देखेंगे कि दोस्तों ये लाइन कहाँ पे जाती है। तो देख सकते हैं दोस्तों ये जो लाइन है ये हमारी पावर आईसी से होते हुए काफ़ी सारे सेक्शनों में जा रही है, जैसे कि इसके ई एम सी पी में भी जा रही है, नेटवर्क सेक्शन में भी जा रही है, four G P A, two G P A में भी जा रही है। तो ये जो दोस्तों फ़ोन तो पूरा फ्रेश कंडीशन में है और वाटर डैमेज भी नहीं है। तो ज़्यादातर इसकी जो दिक्कत होती है दोस्तों Redmi nine A में, ये सी पी यू से दिक्कत होती है। कहीं ना कहीं ये दोस्तों सी पी यू रिलेटेड ही इसमें कोई ना कोई इशू है। तो फ़ोन तो फ्रेश कंडीशन में दिखाई दे रहा है और इसकी जो लाइन है हमारे सी पी यू में भी जा रही है। तो हम सबसे पहले जो है दोस्तों सी पी यू को रिमूव कर लेंगे, क्योंकि ये जिन भाइयों ने हमारे पास में फ़ोन भेजा हुआ है उन्होंने ऑलरेडी इसकी पावर आईसी चेंज की हुई है। तो हम इस पर पावर पे काम नहीं करते हुए डायरेक्टली जो है हम इसके सी पी यू को रिमूव कर लेंगे और फिर देखेंगे कि इसकी जो शॉर्टिंग है वो रिमूव होती है नहीं। अगर शॉर्टिंग रिमूव होती है तो फिर हम उसको री इंस्टॉल करेंगे सी पी यू को और फिर से इंस्टॉल करके बिठा देंगे। उसके लिए जो है दोस्तों हम पहले सी पी यू के ऊपर जो भी कंपनी की तरफ से थर्मल पेस्ट वगैरह लगा हुआ है हम पहले उसको अच्छे से क्लीन कर लेंगे, ताकि उसके साइड में जो भी सी पी यू के साइड में जो भी ग्लू है हम उसको अच्छे से कट कर सकें और सी पी यू निकालने के लिए हमें कोई दिक्कत ना हो और उसके आसपास के कोई कंपोनेंट भी डैमेज ना हो।
ग्लू कटिंग के लिए दोस्तों क्विक दो हज़ार आठ हॉट हॉट एयर गन हम यूज़ करेंगे। उसके ऊपर जो हीट है हम टू एटी यूज़ करेंगे और इस पर जो एयर है हम सिक्सटी यूज़ करेंगे। सी पी यू रिमूव करने के लिए दोस्तों क्विक दो हज़ार आठ के ऊपर हम थ्री सेवेंटी हीट और एयर जो है हम एटी यूज़ करेंगे और उस अकॉर्डिंग जो है हम सी पी यू को अच्छी तरीके से हीट लगा लेंगे दोस्तों, ताकि जो उसके नीचे के बॉल से अच्छे से मेल्ट हो जाए और हमारा जो सी पी यू है वो आसानी के साथ में निकल आए। ये जो प्रोसेस है दोस्तों हमें थोड़ा सा आहिस्ता कर लेना है। कभी कभी हम जो है जल्दबाजी में हम सी पी यू निकालने जाते हैं लेकिन उसके जो ट्रैक है वो डैमेज हो जाते हैं। सी पी यू निकलने के बाद जो है दोस्तों अब हम इसको क्लीनिंग का प्रोसेस कर लेंगे। क्लीनिंग के लिए जो है दोस्तों हम इसमें थोड़ा सा फ्लक्स यूज़ करेंगे और जो कंपनी की लीड है हम पहले उसको हमारी लीड से रिमूव कर लेंगे ताकि मदरबोर्ड क्लीनिंग में और जो इसका ब्लैक पेस्ट है वो क्लीनिंग करने में हमें आसानी हो।
जैसे कि दोस्तों सी पी यू रिमूव करने के बाद में हम एक बार शॉर्टिंग चेक कर लेंगे। तो ये जो लाइन है दोस्तों ये ऑल क्लियर है और इसका जी आर भी ओके आ रहा है, यानी कि जो इसका दिक्कत था दोस्तों वो सी पी यू से ही था। तो अब जो है दोस्तों हम सी पी यू को इंस्टॉल करेंगे और फिर उसके बाद में देखेंगे कि हमारा जो फ़ोन है वो ऑन होता है या नहीं।
सी पी यू को दोस्तों फिक्स करने से पहले उसको हमारा हमें जो है उसका नॉच मार्क पता होना ज़रूरी है और उसके नॉच मार्क के अकॉर्डिंग जो है हम इसको सेट कर लेंगे। और उसके बाद में जो है दोस्तों हम इसे थ्री सेवेंटी हीट और एटी एयर के ऊपर हम इसको इंस्टॉल करेंगे। सी पी यू लगाने के लिए जो है दोस्तों उसको चारों कोनों में हमें अच्छे से हीट लगानी है ताकि उसके जो बॉल्स है वो अच्छे से मेल्ट होके हमारे मदरबोर्ड के साथ में अच्छे से फिक्स हो, ताकि हमारा जो फ़ोन है वो प्रॉपर तरीके से ऑन हो जाए।
सी पी यू फिक्स होने के बाद में एक बार हम फिर से उसकी शॉर्टिंग चेक करेंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों टू नाइन्टी नाइन यानी कि जो अब इसका जो जी आर है दोस्तों वो सही आ रहा है और जो शॉर्टिंग भी थी इस लाइन की वो निकल चुकी है। यानी कि जो ये जो दिक्कत थी दोस्तों हमारे सी पी यू से ही कहीं ना कहीं इसमें जो बॉल्स थे वो एक दूसरे से अटैच होने के बाद में जो है वो शॉर्ट हो चुके थे। तो अब जो है दोस्तों इसकी लाइन क्लियर दिखाई दे रही है। तो हम जो है दोस्तों इसको फ़ोन को जो है मदरबोर्ड को जो है अभी हम फ़ोन में फ़िक्स करेंगे और उसके बाद में हम चेक करेंगे कि हमारा जो फ़ोन है वो ऑन होता है या नहीं। ये जो सी पी यू है दोस्तों M T six seven six two V series का है। कभी कभी अगर आपका फ़ोन ऑन नहीं होता है तो उस कंडीशन में आपको उसके बाजू में लगी हुई जो रैम है वो भी उठानी होती है और उसे भी फिर से रिवॉल्व करके लगाना होता है। तो अब जो है दोस्तों हम मदरबोर्ड को फ़ोन में अच्छे से फिक्स करेंगे और देखेंगे कि हमारा जो फ़ोन है वो ऑन होता है या नहीं। उसके लिए हम चार्जिंग पिन इसमें इन कर लेंगे और ये देख सकते हैं दोस्तों हमारा जो फ़ोन है फाइनली सक्सेसफुली ऑन हो चुका है। दोस्तों अगर आप आप हमारे इस चैनल पे नए हो तो हमारे इस ए डब्ल्यू मोबाइल चैनल को यूट्यूब पे सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम इसी तरीके के सॉल्यूशन आपके लिए हमारे इस चैनल पे ला लाते रहे और इजी वे में और इजी ट्रिक के साथ में जो है आपको सॉल्यूशन हमारे इस चैनल पर मिलते रहे, ताकि आने वाले फ्यूचर में आपको और भी आपके मोबाइल रिपेयरिंग से रिलेटेड ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्यूशन आपको हमारे इस चैनल पे मिले। इसलिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर हमारा वीडियो अच्छे लगते हैं तो उसे भी लाइक कीजिए। हमारे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।